नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। बीते कई दिनों से NCERT विवादों के केंद्र में है। एक तरफ उस पर इतिहासकारों ने शिक्षा के सांप्रदायिकरण का आरोप लगाया है और कहा है कि इतिहास के सिलेबस को मनमाने ढंग से बदला गया। वहीं वैज्ञानिक भी अपनी चिंता जाहिर कर रहे हैं जिस तरीके से चार्ल्स डार्विन के एवोल्यूशन की थ्योरी को और रिप्रोडक्शन के चैप्टर को हटाया गया। इस पूरी बहस के बीच में एक बात जो सिरे से भुला दी जा रही है वो ये है कि बहुत सारा जो टेक्स्ट है सामाजिक आंदोलनों को लेकर वो भी हवा कर दिया गया है। इसमें बामसेफ और नर्मदा बचाओ जैसे आंदोलन जो है वो भी शामिल है। आज हमारे साथ बात करने के लिए हैं Manoj Jha. मनोज जी जो है Rajya Sabha सांसद हैं आरजेडी से, लेकिन मनोज जी का दूसरा परिचय ये भी है कि वो दिल्ली यूनिवर्सिटी में सोशल वर्क पढ़ाते हैं और सामाजिक आंदोलनों पर उनकी बड़ी अच्छी पकड़ रही है। तो मनोज जी, पहला सवाल मेरा आपसे यही है कि अगर हम नए टेक्स्ट को देखते हैं ना, तो उसमें बामसेफ गायब है, उसमें नर्मदा बचाओ आंदोलन गायब है, उसमें बोलीविया में पानी के निजीकरण को लेकर जो लड़ाई लड़ी वहाँ के लोगों ने वो गायब है, नेपाल में डेमोक्रेसी को लेकर जो पूरा आंदोलन हुआ वो गायब है। तो अगर एक आम पेरेंट को जो आपको सुन रहा होगा, अगर आप उसको समझाएं कि आपके बच्चे का ये नुकसान हुआ है, तो आप क्या कहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो शुक्रिया आपका बहुत बहुत। आमतौर पर छोटी बाइट और छोटे से राइटअप से लोगों ने इस मामले को लगा बिसरा सा दिया, तो इसको फिर से एक हफ्ते दस दिन बाद आपने जीवित किया, इसके लिए शुक्रिया। मैं सबसे पहले तो जो भी पेरेंट्स सुन रहे होंगे, जो स्टूडेंट सुन रहे होंगे, उनसे सिर्फ इतना कहूँगा कि जो चीज़ें गायब की गई हैं, चाहे बामसेफ का आंदोलन हो, नर्मदा बचाओ का हो, बोलिविया का मामला हो, या नेपाल में डेमोक्रेसी का मसला हो, या मुगल चैप्टर हिस्ट्री से गायब किया जा रहा हो, ये जो गायब की जा रही हैं चीज़ें, वो इतिहास की धारा से उन चीज़ों को गायब किया जा रहा है जिनसे आपके अंदर एक क्रिटिकल फैकल्टी जन्म लेती।
नेपाल।
जैसे मैं छोटा उदाहरण दूं, मुगल पूरा पीरियड अगर आप गायब कर देते हैं तो आप आर्किटेक्चर की समझ कैसे विकसित करेंगे? अपने ट्रेडिशन में कैसे चीज़ों में बदलाव आया, कपड़े में बदलाव आया, बोलचाल में बदलाव आया, नई विधा आई, उसको आप पूरी तरह खारिज कर रहे हैं। बोलीविया का ले लीजिए, नवउदारवादी समाज ने क्या खोया है इसकी भी तो फहरिस्त होनी चाहिए, और कैसे खोने के बाद लोगों ने उसको पाने की कोशिश की, उससे एक, एक जो डिस्पेयर के वक्त में होप की जो एक पेडागॉजी होनी चाहिए थी, जिसको Paulo Freire pedagogy of hope कहते हैं, उसको आपने ख़त्म कर दिया। और मैं बाकी चीज़ के अलावा एक बात कहूँ कि हमारे संविधान में आर्टिकल 51 है, जो वैज्ञानिक सोच को विकसित करने की बात कर रहा है, ये घोर अवैज्ञानिक चीजें हैं। आप जिन चीजों को खारिज कर रहे हैं, आपको दिक्कत क्या है? देश में जाति व्यवस्था ने कितने नुकसान किए और कितने नुकसान हो रहे हैं। अगर जाति व्यवस्था की हिरार्की, पोल्यूशन प्यूरिटी के पूरे कंसेप्ट तमिलनाडु, महाराष्ट्र से लेकर के कई अन्य इलाकों में जो आंदोलन हुआ, जिसने एक इगैलिटेरियन सोच को विकसित करने में मदद की, क्या समाज को ये नहीं जानना चाहिए? क्या बच्चों को ये नहीं जानना चाहिए? आप रोबोट नहीं तैयार कर रहे हैं ना, एक प्रोग्राम्ड बच्चा तैयार होगा जिसको सिर्फ उतना ही बताया जाए जितना राज्य व्यवस्था को लगता है। मुझे स्मरण होता है, आज मैं कृष्ण कुमार जी को सोचता हूँ, अनिल सदगोपाल जी को सोचता हूँ, पॉलो फ्रेरे को देखता हूँ। पॉलो फ्रेरे की तो पूरी जिंदगी क्रिटिकल पेडागॉजी में गुजरी। तो ये तो क्रिटिकल पेडागॉजी के खिलाफ एक आप ऐसी पेडागॉजी विकसित कर रहे हैं जिसमें कोई सरोकार नहीं होगा दुनियावी मसलों में कैसे हम आगे बढ़ें, कैसे इतिहास से सबक लेकर के वर्तमान को समतामूलक बनाएं और भविष्य को इंश्योर करें कि हम उन सारी चीज़ों से दूर हो जाएं, उन जो जो रुग्णता, जो बीमारियां मध्यकाल में थी, उसके लिए आपको जानना जरूरी है। अगर आप आंदोलनों के तेवर को नहीं समझेंगे, मेधा पाटकर, आपको पॉलिटिकल डिफरेंस उनसे हो सकता है, मेधा पाटकर मेरी पॉलिटिकल पार्टी की नहीं है, लेकिन मेधा पाटकर जी ने जिस आंदोलन को जन्म दिया, उस आंदोलन को अगर मैं नटशेल में कहूं तो सिक्सटीज में एक मुहावरा आया था, स्मॉल इज ब्यूटीफुल. ये जो बड़े बड़े डैम, बड़ी बड़ी बातें होती थी, उसके बरक्स एक छोटे पैमाने पे चीज़ों को करने की, मैं समझता हूं कि एक बहुत ही बौने चरित्र का समाज बनाने की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। और मैं NCERT को सिर्फ दोष नहीं दूंगा। ये बड़ा आसान है कि कहूं कि NCERT ने यह फैसला लिया। NCERT एक कदम नहीं ले सकती अगर सरकार से इशारा ना हो। इस सरकार का पूरा का पूरा मॉडल है, माफ़ कीजिएगा, थर्ड राइक का। आ, हमारे उस दौर के हिटलर साहब को भी लगा था ना कि हम सब कुछ बदल करके एक खास चरित्र के लोगों को पैदा करेंगे और उन्हें ही आ, वो हमारे परमानेंट, ऐसा कुछ परमानेंट होता नहीं है। मेरे पीछे एक पोस्टर है चार्ली चैपलिन का, nothing is permanent in this world, wicked world, not even the troubles. तो ये जो हमारी दिक्कतें हैं ना, इसको हम दुरुस्त कर लेंगे, लेकिन आप तब तक जो नुकसान कर देंगे उसकी भरपाई कितनी हो पाएगी मैं नहीं जानता।
हाँ जी, आपने जो जा, जाति व्यवस्था और उस सारी चीज़ों की बात की ना, इसमें जो टेक्स्ट है, एक चैप्टर है डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी को लेके, है ना, उसमें हम ये पा रहे हैं कि सिविल राइट्स मूवमेंट या फिर इंडिया में जो आंदोलन हुए, लेट से दलितों के अधिकार को लेकर आंदोलन हुए। एज अ टीचर मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि किसी भी स्टूडेंट को ये ये सारे जो सब्जेक्ट्स हैं वो क्यों पढ़ने चाहिए, वो, वो उससे वो क्या जो है अपनी ज़िंदगी में हासिल करेंगे?
आपने बहुत अच्छा सवाल किया। कल मैं अपने विश्वविद्यालय गया था, मेरे अंडर तीन पीएचडी प्री सबमिशन सेमिनार था। उसमें से एक हमारे एक स्टूडेंट ने, जो फैकल्टी है ऑलरेडी डीयू में, उन्होंने दलित लिटरेचर पर कि इमेंसिपेटरी पैराडाइम पर काम किया, मराठी और हिंदी को लेकर के। ओम प्रकाश वाल्मीकि से लेकर के आ, मैं समझता हूँ कि मुर्दहिया तुलसी राम जी की कई और। उसके प्रेजेंटेशन के दौरान मैंने कई लोगों की आँखें नम देखी। वो जो लोग नम आँखें वाले थे ना, वो दलित समुदाय के नहीं थे, प्रिविलेज्ड कम्युनिटी के थे। वो नरेशन देखा, अपने प्रिविलेज के बारे में सोचा। अगर समाज में हम ऐसे ज्ञान को विकसित ना करें जिससे कि प्रिविलेज्ड बैकग्राउंड का व्यक्ति अपने प्रिविलेज को पर सवाल उठाना शुरू करे, प्रिविलेज को फॉर ग्रांटेड ना ले, मेरिट नाम के एक मिथक के इर्द गिर्द ताना बाना ना बुने, तो मैं समझता हूं कि इन चीजों से, क्योंकि एक दलित आंदोलन, मैं छोटी बात कहता हूं, चलिए दूर कर, जुठन पढ़ना और जुठन ना पढ़ना, एक व्यक्ति जिसने जुठन पढ़ा है और एक व्यक्ति जिसको जुठन नहीं मिला, दोनों का फर्क आप देख लें। एक व्यक्ति जिसने एनाहिलेशन ऑफ कास्ट पढ़ा है और एक व्यक्ति जिसने एनाहिलेशन ऑफ कास्ट नहीं पढ़ा है, बहुत बड़ा फासला है, समझ नहीं पाएंगे लोग। अगर मैं तो दूर छोड़िए, संविधान की प्रस्तावना के अनुरूप भी अगर आप चलेंगे, आपकी शिक्षा व्यवस्था, आपकी शिक्षा नीति, आपका सिलेबस फॉर्मेशन, तो आप भला कर पाएंगे। अन्यथा आप सिर्फ कंटेम्प्रेरी जनरेशन का नुकसान नहीं कर रहे हैं, आने वाली पीढ़ियों का बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। और मैं तो चाहूंगा इसको पॉलिटिकल मसला ना, अभिभावक, अभिभावक सड़कों पे आए, कहें हमें वो पढ़ाओ जो हमें बेहतर इंसान बनाती है, हमें रोबोट नहीं चाहिए।
तो आप जो बात कर रहे थे ना, मतलब सरकार की और बाकी सारी चीज़ों की, तो एक व्यक्ति है, उनका नाम राम माधव है और उन्होंने जो है खुल के डिफेंड किया है। अब ऐसे में एक सवाल उभर के आता है कि संघ या फिर संघ से जो जुड़े हुए लोग हैं वो अपने आप को आंदोलन के, के, के रूप में कहते हैं कि हम आंदोलन है, तो फिर एक आंदोलन का व्यक्ति जो है वो क्यों नहीं चाहता कि दूसरा आंदोलन का जो है पढ़ा जाए?
अरे नहीं, मैं आपको बताऊंगा, आंदोलन चूंकि मैं पढ़ाता हूं तो दो तरह के आंदोलन होते हैं, एक होता है प्रोग्रेसिव आंदोलन, एक होता है रिग्रेसिव आंदोलन।
इस विरोधाभास को कैसे?
तो राम माधव जी जिस शाखा से आए हैं ना, मैं संघ वाली शाखा की बात कर रहा हूं, वो रिग्रेसिव आंदोलनों की जनक है। समाज में कुछ भी बेहतर हो, आप जाति व्यवस्था को लेकर के इनकी सोच देखिए, we the
We the nationhood
we we and nationhood defined या गोलवलकर जी का बंच ऑफ Thought अगर आप देखें, बनारस में काशी विश्वनाथ में दलित ना प्रवेश करें, उसके पीछे के तर्क, आरक्षण ना हो, इसके पीछे के तर्क।
bunch of thought.
तो आज डेमोक्रेसी के प्रेशर में वो वो लाइन बोल नहीं रहे हैं, लेकिन कर वही रहे हैं। इसलिए मैंने कहा कि उसको, उनको आंदोलन से निकला व्यक्ति मत कहिए। अभी तो वैसे भी उनकी प्रसिद्धि काफ़ी बढ़ गई है सतपाल मलिक जी के इंटरव्यू के बाद, तो मैं उसमें जाना नहीं चाहता। मैं सिर्फ इतना चाहता हूं कि आंदोलन विश्व स्तर पर देखें।
क्या तालिबान और एंटी वियतनाम आंदोलन एक है?
हम्म।
हम्म? फ्रेंच स्टूडेंट्स का प्रोटेस्ट हुआ 1968 में, जो कि एक लेवल पर पूंजीवाद के उस स्वरूप के खिलाफ का आंदोलन था। एक उदाहरण, बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि का आंदोलन क्या उसी के समकक्ष खड़ा कर दे?
हम्म।
बड़ा फर्क है, एक आगे ले जाता है, दूसरा उल्टे पांव की यात्रा करवाता है। समाज को आगे जाना है, बेहतर समाज गढ़ना है, अपने विरोधाभासों को दरकिनार करना। और दूसरा विकल्प है कि मध्ययुगीन बर्बरता के दौर में ले जाकर के समाज को छोड़ दो, रोबोटिक्स एक नया सिस्टम बना लो और उसके आधार पर चलो। जाहिर है एक, एक प्रगतिशील समाज कभी भी एक प्रतिगामी सोच के साथ, रिग्रेसिव सोच के साथ नहीं जाना चाहिए।
मैं इस, ये वाला सवाल मैं, मैंने आपसे इसलिए भी पूछा ना क्योंकि जब आ, हम कहें कि असेसमेंट करते हैं किसी चीज़ का ना, तो ऐसा नहीं होता कि जो आपने किताब लिखी होगी उस पर आप संघ गायब कर देंगे। मैं इस, मैंने ये वाला सवाल इसीलिए पूछा कि उसका एक क्रिटिकल असेसमेंट होता है।
नहीं, बिल्कुल। देखिए, मैं तो इसको सीधे समझाऊं, आप मेरे कमरे में आए, गेट पर मिला, मेरी माँ मेरे साथ हाथ पकड़ के टहल रही थी, वहां से हमारा आपका व्यक्तिगत इतिहास शुरू हो जाता है।
हम्म।
मैं अब क्या इस इतिहास को खारिज कर सकता हूं?
हम्म,
मतलब ये लिखा नहीं जाएगा, लेकिन मेरी स्मृति में तो रहेगा यह इतिहास कि आप आए, आपके साथ ये आए, ये व्यक्तिगत इतिहास है मेरा।
हम्म,
आजकल क्या दिक्कत हो गई है ना कि ऐसे लोग इतिहास की संकल्पना को बदलने लगे हैं जिनको इतिहास की सूक्ष्म समझ नहीं है। इतिहास की एक धारा होती है, स्कूल ऑफ थॉट जिसको हम कहते हैं, उसको कहते हैं काउंटर फैक्चुअल। नियल फर्गुसन का एक ये वर्चुअल हिस्ट्री ये है, और एक और किताब होगी what if.
हम्म,
तो ये क्या होता है ना, विलासिता की चीज है कि मैं कल्पना करूं कि अगर बाबर ना आया होता तो क्या होता, या हर्षवर्धन की मौत उस वर्ष नहीं होती तो क्या होती, औरंगजेब फलाने साल में नहीं मरता तो क्या होता, अगर ब्रिटिशर्स हार गए होते तो क्या होता। ये एक संकल्पना है इतिहास में, इतिहासकारों के लिए उचित है कि उस पर गहन शोध हो, लेकिन कोई ऐसा व्यक्ति जिसका कोई सरोकार नहीं इतिहास की धाराओं से और इतिहास से, वो इतिहास की बनावट और बुनावट को कृत्रिम तरीके से अगर बदलता है तो इतिहास नहीं बदलता। वो व्यक्ति आने वाले वर्षों में स्वयं इतिहास बन जाता है, और वो भी क्योंकि हिस्ट्री में एक डस्टबिन भी है, you become part of that historical dustbin.
हम्म। तो अब ऐसे में आते हैं हम जो है, अब मेरा आखिरी सवाल आपसे, NCERT की तरफ से इंडियन एक्सप्रेस में एक बाकायदा जो है उनके जो टेक्स्ट बुक के रिवीजन किया उन्होंने, उन्होंने एक वो छापा, अपना आर्टिकल छापा, और उसमें हाँ, उसमें जो है एक मुझे इंटरेस्टिंग चीज़ लगा कि उन्होंने ईमानदारी से बात की।
रैशनलाइजेशन,
उन्होंने ये कहा कि देखिए एनईपी तो हमसे यही चाहता है, है ना, और ओवरलैपिंग था, ये सारे उसको भी हमने कट किया है। लेकिन इसमें जो जो चीज़ भूल भूल दी जा रही है, भुलाई जा रही है कि ये सिर्फ रैशनलाइजेशन हम ये कहें कि स्कूल के लेवल पे नहीं है, वो कॉलेज में भी है, कोर सब्जेक्ट्स आपके कम कर दिए गए हैं। तो ये <laughs> जो पूरा आर्गुमेंट है उसको आप कैसे देख रहे हैं?
बहरहाल ये तो आर्ग्यूमेंट है ही नहीं, इससे ज़्यादा रिग्रेसिव थॉट नहीं हो सकती है।
हाँ।
रैशनलाइजेशन शब्द भी ये शायद नहीं जानते हैं।
हम्म,
रैशनलाइजेशन के लिए रैशनल का होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म,
बिना रैशनल और साइंटिफिक टेम्पर के रैशनलाइजेशन अगर आप करेंगे तो क्या हुआ ना कि किसी एक, एक बार मैंने ही ये गलती की थी, ग्रेजुएशन का छात्र था, एक महान किसी व्यक्ति का, इस बहुत बड़े सोशियोलॉजिस्ट थे, तो एक मैगजीन हम लोग निकाला करते थे कॉलेज में, उन्होंने एक आर्टिकल दिया अपना, मुझको उसको फिट करना था, पंद्रह सौ वर्ड का था, मुझको उसको कहा गया कि इसको संक्षिप्त कर दीजिए। मैंने संक्षिप्त क्या किया, पैराग्राफ के पैराग्राफ उड़ा दिए। तो उन्होंने मुझसे जो कहा मैं भूल नहीं सकता हूँ, जब उन्हें पता चला, उन्होंने कहा आपने जिस बेहयाई से जैसी बेइज्जती मेरी की है, मैं समझ गया। तो अभी ऐसे ही लोग बैठे हुए हैं जिनकी सोच का खुद स्वीकारा ना कि एनईपी, इसलिए मैंने आपके सवाल के जवाब में कहा था कि ये NCERT की कुव्वत ही नहीं है।
हम्म, हम्म,
अरे अभी तो संस्थाओं की हालत है कि बिना साहब तेरे सुबह की जाए, साहब तेरे शाम की जाए, वो अगला एक स्टेप नहीं ले सकते, कलम नहीं उठा करके रख सकते कि यहाँ ये मेरी कलम रहेगी। तो जाहिर तौर पर एक एक प्रोजेक्ट के तहत ये काम कर रहे हैं, लेकिन जो लोग इस प्रोजेक्ट के तहत डिलीशन का काम कर रहे हैं और अनमाइंड मतलब माइंडलेस डिलीशन का काम कर रहे हैं, उनसे सिर्फ इतना आग्रह करूंगा, आप कुछ नहीं कर पाइएगा सिवाय हमारी वर्तमान पीढ़ी और आने वाली पीढ़ी के नुकसान के। दुरुस्त तो हम सब कर लेंगे, ये देश बहुत बड़ा है, इसका मिजाज बहुत बड़ा है, लेकिन हमको आपकी बुद्धि पे शक है कि आपने, आपके लोगों ने क्या बेसिक भी चीजें समझने की कोशिश की है? इतिहास, ज्ञान, स्कूल, विश्वविद्यालय नहीं, तो फिर आप कम से कम बाज आइए अपनी हरकतों से।
हम्म। शुक्रिया मनोज जी बात करने के लिए। तो ये थे Manoj Jha. बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक के साथ।